Hello guys, Realme GT Neo 2 आज इंडियन मार्केट में लॉन्च हुआ है और जो इसकी प्राइस सामने निकल कर आई है वो है थर्टी वन ट्रिपल नाइन। लेकिन यहाँ पर रियलमी के द्वारा इसे हाईलाइट किया जा रहा है और जो हाईलाइटेड प्राइस है वो सामने आ रही है ट्वेंटी फोर ट्रिपल नाइन। तो हाँ भाई, ये चीज़ बिल्कुल रियल है और इफेक्टिवली आप इस प्राइस पे इस स्मार्टफोन को परचेज कर सकते हो। तो अगर आपका बजट उतना नहीं है कि थर्टी थाउजेंड के पार आप जा सको तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अंडर अंडर ये जो डील है वो मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी और अगर ये ऑफर आप इस स्मार्टफोन पे लगा देते हो तो मुझे लगता है कि आंख बंद करके इस स्मार्टफोन को परचेज करना चाहिए। अब मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से इस discount offer को अप्लाई करना है ताकि आप इस प्राइस पे इस स्मार्टफोन को बाई कर सकें। अब दोस्तों यहां पर आप इस स्क्रीनशॉट को देख सकते हो, जो सेलिंग प्राइस दिखाई जा रही है वो है थर्टी वन ट्रिपल नाइन, लेकिन डिस्काउंट ऑन प्रीपेड और एक्सचेंज यहां पर बताया जा रहा है। तो अगर आप प्रीपेड का कार्ड यूज करोगे, यानी कि किसी भी बैंक का कार्ड, किसी भी बैंक का डेबिट और क्रेडिट कार्ड आप यहाँ पर यूज कर सकते हो। यहाँ पर कोई भी लिमिटेशन नहीं है, जो भी आपके पास बैंक है वहाँ पर डेबिट क्रेडिट कार्ड आप यूज़ कर सकते हो। तीन हज़ार रुपये का तो फ्लैट डिस्काउंट आपको मिल जाए, यानी कि थर्टी वन ट्रिपल नाइन में से अगर हम तीन हज़ार डिस्काउंट कर देते हैं तो इसकी जो प्राइस है वो ट्वेंटी एट ट्रिपल नाइन बन जाती है, जो कि अपने आप में एक काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है यार, क्योंकि स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी और ई फोर एमोलेड पैनल अगर आपको ट्वेंटी एट ट्रिपल नाइन में भी मिल जाता है, अभी तक मैं यहीं तक बात कर रहा हूं, तो ये डील भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ट्वेंटी एट ट्रिपल नाइन में ये स्मार्टफोन बुरा नहीं है, क्योंकि जो ई फोर एमोलेड है और बाकी जो चीज़ें मिलती हैं वो टॉप नोच है स्मार्टफोन में। साथ ही अगर एक्सचेंज पे आपको दो हज़ार रुपये का और डिस्काउंट यहाँ पर मिल रहा है। अगर आप के पास कोई पुराना स्मार्टफोन है तो वो स्मार्टफोन आप बेच सकते हो और दो हज़ार का एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा। यानी कि अगर मान लीजिए आपके स्मार्टफोन की वैल्यू पाँच हज़ार है तो वो पाँच हज़ार की वैल्यू सात हज़ार इस स्मार्टफोन पे हो जाएगी, जो कि दो हज़ार का और इफेक्ट आपको कर देगा और जो इसकी इफेक्टिव प्राइस है वो ट्वेंटी सिक्स ट्रिपल नाइन बन जाती है। है ना भाई, कितनी खूबसूरत बात। और ट्वेंटी सिक्स ट्रिपल नाइन इसकी प्राइस बन जाती है। और जो बैंक का डिस्काउंट अगर आप यहाँ पर लगा सकते हो, जो कि पॉसिबली मेरे ख्याल से एस बी आई का बैंक रहेगा या बाकी जब भी इसकी जो सेल चलती है उसमें हमें पता चल जाएगा। तो जो बैंक का डिस्काउंट दो हज़ार पे आप लगा देते हो तो ट्वेंटी फोर ट्रिपल नाइन में इस स्मार्टफोन को परचेज कर देते हो। अब यहाँ पर मैं सपोज ये चीज़ मानकर चलता हूँ कि भाई आपके पास यहाँ पर जो बैंक के कार्ड हैं वो नहीं है, यानी कि आप एक्सचेंज नहीं करना चाहते, और जो यहाँ पर प्रेफर्ड बैंक बताया उसका भी आप यूज़ नहीं करना चाहते, लेकिन जो तीन हज़ार रुपये का प्रीपेड पे डिस्काउंट है वो तो आपको किसी भी बैंक पे मिलने वाला है, क्योंकि दो तरह की यहाँ पर चीज़ें बताई गई हैं। एक तो आपको किसी भी कार्ड पे मिल जाएगा और दूसरा यहाँ पर इनका पार्टनर बैंक होगा वहाँ पर दो हज़ार का डिस्काउंट मिल जाएगा। लेकिन अगर आप किसी भी कार्ड पे तीन हज़ार का डिस्काउंट भी लगा देते हो तो ट्वेंटी एट ट्रिपल नाइन की प्राइस तो भाई कहीं जाने वाली नहीं है। तो ट्वेंटी एट ट्रिपल नाइन पे काफ़ी डिसेंट स्मार्टफोन है और इसके बारे में आपको मैंने मेरी वीडियो दे दी हुई थी। बाकी ये प्राइस आपको कैसे लगी आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं और डेफिनेटली आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। काफ़ी खूबसूरत सा स्मार्टफोन है और काफ़ी पावरफुल चीज़ें हमें इसमें देखने को मिल जाती हैं। बस इतना ही था इस वीडियो में, मैं आपसे मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।